हलो इस्टुनेंट्स वेलकम बैक अजवाकर अक्याडमी मैसेलफ रणदीप सिंग और हम दिस्थ कर रहा है क्लास 8 मैथमेटिक्स चैप्टर 4 डाटा हैं इंट्रोड़क्शन पार्ट है इस एकसाइस के लिए जहां पर आपके पास टू एकसाइस 4.1 और 4.2 तो 4.1 एकसाइस जो है वह आपके किसके उपर बेस है डाटा हैंडलिंग आपको पता होगा पिक्तोग्राफ एंड ग्राफिकल जो आपने क्लास 7 के अंदर भी थोड़ा बहुत पड़ा होगा उसी के लेविल को थोड़ा सा इंक्रीज किया गया बस यहां पर यहां हम डिसकस करने वाले मैंने आपको यहां बुला कि वन एपल जो है यहां पर ऐसे डाइग्राम बनावा आएगा यह रिप्रेजेंट करता है टैन पीपल को ठीक है अब यहां पर मैंने एक पिट्पोग्राफ के लिए कि यहां पर केबल बना दी मानलो यह एक एपल सेकंड एपल थर्ड एपल तो कितने फीपल हो गए थर्टी फीपल हो गए अब इनवी पीपल का मैं आपको ग्राफ बनाने को दे सकता हूं या फिर मैं आप इस तरीके से इपको रिप्रेजेंटेशन दे सकता हूं यह आपको एक चीज शोगी यह उटता पिसको ग्राफ नेक्स देखो अब अगला आता बार ग्राफ बार ग्राफ आप सब जानते हो ठीक है जैसे कि यहां पर इयर लिखे हैं कि 2001 2002 2003 2004 मेंली जो ग्राफ है ना आपके पास वो तो लास्ट चैप्टर चैप्टर में 14 थर्टीन उसमें आएगा यहां पर केवाल हलके उलका डाटा एंडिंग दे रखा है यहां पर क्या तो मतलब इस तरीके से बार ग्राफ किता ठीक है हम केवले में आपके आईडीय धे मोर रहा है अगला डबल बार गराफ डबल बार गराफ में क्या होता है डबल डबल यहां पर कुछ और representation होगा इससे किसी और चीज को फिर representation होता है सेम यह सबसे हैं स्टैंड में बौल एक शाथ हो गया 360 होता जो है वह मृलव ऐड़ पढ़ रहा है यह इतने आर पढ़ रहा यह इतने आर पढ़ रहा है इससे रिप्रेजंटिशन हो गया आप से पूछे का का चेंछ पढ़ेंगे तक आप पास यह लगेगा ठीक है यह आपके पास किया ? यह पाई चार्ट जो है इसको मिला कि फोर टाइप से आपके सामने आपके केशन पूंगे फोर प्रप्रट बन एक्साइज बहुत ही इजी केशन है और बहुत जादा अब तब 10-12 केशन से एक्साइज बहुत सिंपल ठीक है नेक्स देखते हैं एक्जेम्पल नमर बन के साथ क्दोपर से तक झांते ही oxygen के साथे इजी बहुत ही की इजी को अबुएज इंक पाईप मश से भाईफ musicा के लाई हूने ने कन दो हैं जापके से एक्साइज के तक साथे आपके से तक सार च मॉँएट है जो है से कि अपके स्ख़ान म्ल देट ल Boss जाई